हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे पूरी उम्मीद है आप भी मजे में होंगे। आपके लिए आज मैं chutney की सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ, तो इसमें मैं सबसे पहले हमारी बेसिक chutney imli ki chutney सिखाऊंगी। imli ki chutney देखिए, जैसे हमारे पास घर में टमाटो सॉस रखी रहती है, तो एक imli ki chutney भी हमें हमेशा बॉटल भर के फ्रिज में रखनी चाहिए, क्योंकि अगर imli ki chutney रेडी है तो हम पापड़ी चाट या कोई भी चाट हम हर वक्त बनाकर, कभी भी बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बिल्कुल ईजी सिंपल वे में जैसे हमें घरेलू chutney चाहिए imli की, वो बनानी सीखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए पहले दोस्तों हम देख लेते हैं हमें क्या क्या चीजें चाहिए होंगी। हमें चाहिए होगा गुड़। अगर हमारे पास गुड़ नहीं है तो हम चीनी से भी इस chutney को बना सकते हैं। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हमें गुड़ ही चाहिए। गुड़ से थोड़ी थिक बनती है, थोड़ी ज्यादा ऑथेंटिक बनती है। और इसके लिए हमें चाहिए ये ड्राई जिंजर पाउडर है, जिसे सूंड या सौंठ भी कहते हैं। तो ये सूखा अदरक का पाउडर है। और इसके लिए सबसे जरूरी इंग्रेडिएंट है imli. इसे हम अभी भिगो देंगे 2 घंटे के लिए, या फिर हम इसे सीधा ही उबाल लेंगे, जैसे आपके पास टाइम हो उसके अकॉर्डिंग काम करें। और काला नमक, लाल मिर्च और दूसरा सादा नमक। देखिए दोस्तों, कुछ लोग इसमें खजूर और छुआरे भी डालते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि वो अगर हम भल्ले वगैरह बनाएं तो उसमें ही अच्छी लगती है। हम सिंपल वे में chutney बनाएंगे ताकि हम उसे कभी भी अपने घर में इस्तेमाल कर सकें। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं प्रोसीजर की। दोस्तों सबसे पहले हम imli को पानी में डालकर उबालेंगे और इसको जब ये नर्म हो जाए तो हम इसका पल्प और सीड्स अलग कर लेंगे। इसको मोटी छन्नी से छानकर हम इसके पल्प को अलग कर लेंगे और बीजों को अलग फेंक देंगे। तो चलिए इसको भी ऐसा होने में 5 से 10 मिनट लगेंगे। जैसे ही बॉयल आएगा ये सॉफ्ट हो जाएगी, फिर हम इसको बड़ी छन्नी से छान लेंगे। पक चुकी है और अब मैं इसको स्ट्रेनर से छान दूंगी ताकि इसका पल्प अलग हो जाए और बीज अलग हो जाए। तो चलिए अब हम गैस को करते हैं बंद और imli को छान लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, हमने imli का पल्प अलग कर लिया है। ये एक बॉल के करीब imli का पल्प है और अगर हम एक बॉल imli का पल्प इस्तेमाल करेंगे तो हम गुड़ भी इतना इस्तेमाल करेंगे या चीनी जो भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं हम बराबर एकदम बराबर क्वांटिटी में लेंगे। अब हम गैस को ऑन करते हैं और इसको फिर से पैन पे चढ़ा देते हैं पकाने के लिए। यहाँ है एक कटोरी में इसमें डाल देती हूँ और अब हम इसको पकाएंगे अच्छे से। दोस्तों इसे हमें 5 से 10 मिनट पकाना है, क्योंकि गुड़ 2 मिनट में पिघल जाएगा। उसके बाद इसको पकाने में हमें 5 से 7 मिनट चाहिए। अब ये पक रही है और आप देख रहे हैं बॉयल आ गया है इसमें। और अब मैं इसमें डालूंगी नमक। नमक मैं इसमें 1 टीस्पून डालूंगी। ये सफेद नमक मैंने डाला है। अब मैं डालूंगी इसमें काला नमक, वो भी 1 टीस्पून जाएगा। और इसमें एक जो मसाला है वो जरूर पड़ता है, आप अवॉइड करना चाहें कर सकती हैं। ये chutney ऐसी है, सिर्फ अगर नमक, मिर्च, गुड़ और imli से बनाएं तो भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन ये थोड़ा फ्लेवर अच्छा देता है। ये मैं सिर्फ 1 पिंच के करीब मैं डाल रही हूँ। ये सौंठ का पाउडर, यानी कि पिसा हुआ अदरक का पाउडर, सूखा अदरक।
दोस्तों अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च, क्योंकि चटपटा तो तभी मज़ेदार लगता है जब थोड़ा तीखा हो, तो इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च डालूंगी मैं, आधा टीस्पून के करीब। और अब मैं दोस्तों इसमें थोड़ी सी किशमिश डाल रही हूँ। किशमिश कहीं कहीं मुंह में आएगी तो अच्छा लगेगा, बहुत ज़्यादा डालेंगे तो अच्छी भी नहीं लगेगी। और इसमें सुंदर दिखने के लिए मैं इसमें खरबूजे के बीज डाल रही हूँ, जो कि बहुत दिखने में बहुत सुंदर लगते हैं। थोड़े से डाल देते हैं। तो दोस्तों ये chutney तो हमारी बनके तैयार है। इसको ठंडा करते हैं थोड़ी देर, फिर इसको हम बॉल में निकालेंगे। तो मैं इसको थोड़ा सा मेलन सीड्स यानी कि खरबूजे के बीजों के साथ मैं इसको गार्निश करती हूँ। दोस्तों जब ये chutney तैयार हो तो आप इसे भेलपूरी बनाना आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा। और आप इसे अगर आप अपने मेहमानों को इसे किसी भी तरह के पकौड़ों के साथ सर्व करेंगे तो वो भी बहुत खुश होंगे। तो फिलहाल मैं इसे सर्व करती हूँ मिर्च के पकौड़ों के साथ। दोस्तों आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक बटन ज़रूर दबाइएगा। आपके लिए मैं और नई रेसिपीज और नई नई चटपटी रेसिपीज लेकर आती रहूंगी। तब तक के लिए मैं चलती हूँ। आप अपना ख्याल रखें, सेहतमंद रहें।